नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे टैक्सीम ओ सीवी 200 टैबलेट के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ठीक करने के लिए दवा को यूज़ किया जाता है। साथ ही जानेंगे उसके साइड इफेक्ट्स वगैरह क्या हो सकते हैं, कैसे ये मेडिकेशन का हम सही उपयोग कर सकते हैं, वार्निंग्स वगैरह क्या है, Price वगैरह क्या है और कितने Dose में ये मेडिकेशन को हम यूज़ कर सकते हैं, उसके अंदर सॉल्ट कंटेंट क्या है। तो सबकी डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं टैक्सीम ओ सीवी 200 टैबलेट के बारे में। तो ऐसे समझिए कि आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं टैक्सीम ओ सीवी टैबलेट के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन की जिसको हम एंटीबायोटिक कहते हैं और उसके अंदर दो दवाइयों का कॉम्बिनेशन है। पहली जो एंटीबायोटिक मेडिकेशन है जिसका नाम है सेफिक्सिम की, जो 200 मिलीग्राम जितना ये टैबलेट के अंदर प्रेजेंट होता है, और दूसरा जो है वो पोटेशियम क्लेवुलेनेट उसके अंदर 125 मिलीग्राम जितना प्रेजेंट होता है। मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो अल्केम लेबोरेटरीज जो है उसके मैन्युफैक्चर है। तो अल्केम लेबोरेटरीज के बारे में मैं आपको बता दूं कि एक इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है कि जिसका हेडक्वार्टर्स जो है वो मुंबई में है। तो ये जो मेडिकेशन है टैक्सीम ओ सीवी 200 एक प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है, मतलब कि प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको रिटेल में बेचा जाता है और प्रॉपर मेडिकल सुपरविजन में ही पेशेंट जो है उसको यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे हम उसकी लेबल की स्टडी करते हैं अच्छे से। तो लेबल में आप अच्छे से पहले देख लो तो ये जो मेडिकेशन है वो कौन से टाइप की टैबलेट है, तो ये फिल्म कोटेड टैबलेट है, मतलब कि ये जो टैबलेट होती है उसका जब स्टोरेज किया जाता है तो 30 डिग्री या फिर उससे कम टेम्परेचर पे अच्छे से आपको स्टोर करना होता है और मॉइस्चर से ये दवाई को अच्छे से प्रोटेक्ट करना होता है। फिर यहाँ पे सॉल्ट कंटेंट आप देख लो कि जो सेफिक्सिम है कि जो 200 मिलीग्राम जितना है एक टैबलेट के अंदर, और पोटेशियम क्लेवुलिनेट कि जिसको क्लेवुलिनिक एसिड भी हम कहते हैं कि जो 125 मिलीग्राम जितना प्रेजेंट है। कलर की हम बात करें तो टिटेनियम डाइऑक्साइड उसके अंदर कलर ऐड किया गया है। फिर ध्यान ये रखना है कि आपको ये जो मेडिकेशन है वो बच्चों से जो है वो खासकर दूर रखनी है। तो आगे समझते हैं सेफिक्सिम के बारे में। तो सेफिक्सिम जो है वो एंटीबायोटिक मेडिकेशन है कि जो सेफालोस्पोरिन क्लास का थर्ड जनरेशन एंटीबायोटिक है और ये ओरली इफेक्टिव होता है, मतलब कि उसके टैबलेट डोजेस फॉर्म में ये मेडिकेशन अवेलेबल होती है। और ये जो मेडिकेशन है वो चाहे ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया हो या फिर ग्राम नेगेटिव, दोनों टाइप के बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ठीक करने के लिए यूज़ की जाती है।
अब उसके साथ जो कॉम्बिनेशन में है पोटेशियम क्लेवुलेनेट, उसकी हम बात करें तो वो एक बीटा लैक्टामेज इनहिबिटर ड्रग है। तो कई बार क्या होता है कि ये जो मेडिकेशन है हमारे सेफिक्सिम, तो उसका डिग्रेडेशन हो जाता है बैक्टीरियाज के कारण, because bacteria क्या करते हैं अपने अंदर से एक एंजाइम को रिलीज करते हैं जिसका नाम होता है बीटा लैक्टामेज एंजाइम। और वो बीटा लैक्टामेज एंजाइम क्या करते हैं, जो सेफिक्सिम या फिर जो सेफालोस्पोरिन क्लास के जो ड्रग्स होते हैं उनके स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, कि जिससे ये जो मेडिकेशन है उसकी इफेक्ट कम हो जाती है या फिर उसका रेजिस्टेंस डेवलप हो जाता है आपकी बॉडी के अंदर। तो वो रेजिस्टेंस समझो कि डेवलप हुआ है या फिर डेवलप होने से प्रिवेंट करने के लिए कॉम्बिनेशन में पोटेशियम क्लेवुलेनेट मिक्स किया जाता है कि जो बीटा लैक्टामेज जो एंजाइम है उसकी एक्टिविटी को इनहिबिट कर देता है। तो अब बात करते हैं ये मेडिकेशन की यूज़ की गई कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ठीक करता है। तो सबसे पहले जो साइनस में जो इन्फेक्शन होता है कि जिसको हम साइनसाइटिस की कंडीशन कहते हैं, तो आप डायग्रामेटिकली अच्छे से समझो कि जो हमारा साइनस का भाग है तो ये वाली साइड जो है वो नॉर्मल है कि जो हमारा फ्रंटल साइनस आप देख सकते हैं, स्फेनोइड साइनस का भाग देख सकते हैं, और ये वाली साइड देखो तो वो जो एरिया है वहाँ पे सूजन देखने को मिलती है, वहाँ पे एक्सेसिव म्यूकस जमा होता है। तो ये कंडीशन को हम अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन कह सकते हैं कि जिसके कारण काफ़ी सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं आपको कि ब्रीथिंग करने में कई बार दिक्कत होती है, नाक जो बहने लगती है, या फिर जो साइनस का जो एरिया होता है काफ़ी वहाँ पे आपको दर्द वगैरह होता है, और आ, कई बार नाक बंद हो जाना, ऐसे भी कॉम्प्लिकेशंस जो है वो देखने को मिलते हैं। तो उसको ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जा सकती है। फिर जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस या फिर जो डिसीजेस होते हैं, जैसे कि क्लेमाइडिया के कारण समझो कि आपको इन्फेक्शन हुआ है, फिर जेनिटल हर्पिस हुए हैं, गोनोरिया की कंडीशन है, एच आई वी एड्स की कंडीशन है, एच पी वी की कंडीशन है, प्यूबिक और लाइस जो मेडिकल कंडीशन है, सिफिलिस है, या फिर ट्राइकोमोनियासिस जैसे मेडिकल कंडीशंस की जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस के अंदर इंक्लूड होते हैं, तो उसको ठीक करने के लिए मेडिकेशन यूज़ की जाती है। फिर जो पी I D की जो कंडीशन हम कहते हैं, जिसको पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिसीज कहते हैं, तो उसको भी ठीक करने के लिए उसको प्रिस्क्राइब किया जा सकता है। फिर कान में जब इन्फेक्शन होता है और वहाँ पे पस फॉर्मेशन होता है कि जिसको हम ईयर इन्फेक्शन कहते हैं, तो ईयर इन्फेक्शन में भी ये यूज़ की जा सकती है। टूथ इन्फेक्शन की जिसको हम डेंटल इन्फेक्शन कहते हैं कि दांत के जो मसूड़ होते हैं वहाँ पे सूजन हो जाती है, या फिर जो दांत में कैविटीज़ पड़ती है वहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण आपको काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है, और ये जो इन्फेक्शन होता है उसको ठीक करने के लिए आप ये टैक्सीम ओ सी वी 200 को यूज़ कर सकते हैं। सोर थ्रोट या फिर स्ट्रेप थ्रोट की कंडीशन की जिसको हम गले में खराश की कंडीशन कहते हैं, टॉन्सिलाइटिस की कंडीशन या फिर फेरिंगाइटिस की जो कंडीशन प्रोड्यूस होती है उसको भी ठीक करने में ये दवाई को हम यूज़ कर सकते हैं। फिर जितने भी अलग अलग स्किन इन्फेक्शंस होते हैं कि बैक्टीरिया के कारण होने वाले स्किन के इन्फेक्शंस को ठीक करने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। फिर जितने भी अलग अलग टाइप के रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन है, जैसे कि न्यूमोनिया की कंडीशन है, ब्रोंकाइटिस की कंडीशन है, चेस्ट में इन्फेक्शन हुआ है, लंग्स यानी कि जो हमारे फेफड़े होते हैं वहाँ पे इन्फेक्शन हो चुका है, तो उसको भी ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन को दी जाती है। फिर जो टाइफाइड की जो कंडीशन हम कहते हैं कि जिसको एंटेरिक फीवर भी कहा जाता है, कि जो साल्मोनेला टाइफी नाम के बैक्टीरिया के कारण होता है, तो उसके इलाज में भी हम ये मेडिकेशन को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। फिर यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस के इलाज में भी टैक्सीम ओ सीवी 200 को प्रिस्क्राइब किया जा सकता है। और अब जानते हैं उसके मैकेनिज्म की कि ये दवाई काम कैसे करती है। तो उसकी जो मैकेनिज्म है वो पेनिसिलिन की तरह ही होती है कि ये भी मेडिकेशन क्या करते हैं कि बैक्टीरिया के अंदर अपनी जो उनकी सेल वॉल होती है, तो ये आप देख सकते हैं कि बैक्टीरिया के अंदर जो सेल वॉल होती है कि उसके आसपास ये पूरी एक वॉल होती है प्रोटेक्टिव, तो ये जो वॉल होती है उसका जो सिंथेसिस होता है उसको नहीं होना देता है ये मेडिकेशन, कि जिसके कारण क्या होता है कि बैक्टीरिया के सेल वॉल ना बनने के कारण बैक्टीरिया जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, उसका जो सेल होता है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, जिसके कारण उसकी ग्रोथ जो है वो कम हो जाता है। और जैसे जैसे आप ये मेडिकेशंस लेते रहते हैं तो आपके बॉडी में से इन्फेक्शंस जो है वो ठीक होने लगता है। अब बात करते हैं ये इसके डोज की। तो डोज की हम बात करें तो एक टैबलेट जो है वो पेशेंट दिन में दो या फिर दिन में तीन बार ले सकता है, खाना खाने के पहले या फिर खाना खाने के बाद आप उसको ले सकते हैं। और डोज जो है वो हर छः से आठ घंटे पर लेना चाहिए। तो यहाँ पे उसका एक प्रॉपर एक डोज आप देख सकते हैं कि 200 से लेकर 400 मिलीग्राम जितना सेफिक्सिम जो है वो पेशेंट ले सकता है, और दिन में दो बार जो है वो आप ले सकते हैं। अब बात करते हैं उसकी Price की। तो जब ये हमारा वीडियो बन रहा है सितंबर 2022 के अकॉर्डिंग टू, तो उसकी जो Price है वो है थ्री एटी फाइव रुपीज़ है टेन टैबलेट्स का। आगे समझते हैं उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स की। तो साइड इफ़ेक्ट्स में सबसे पहले पेशेंट्स को नोजिया वॉमिटिंग जैसा फील हो सकता है ये मेडिकेशन को लेने के बाद। फिर कुछ लोगों को डायरिया हो जाता है, दस्त जैसा हो जाता है उनको। फिर स्टमक पेन जैसा फील होता है कि पेट में दर्द हो रहा है, या फिर सिर दर्द जैसा फील होता है कुछ लोगों को। फिर डिस्पेप्सिया की कंडीशन की, जिसको हम इनडाइजेशन कहते हैं, कि आपको ऐसा फील होता है कि आपका खाना जो है वो अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हुआ, और डिस्पेप्सिया की कंडीशन फील होती है, स्टमक फुल जैसी कंडीशन आपको फील होती है। फिर कुछ लोगों को लूज या फिर वाटरी डायरिया या फिर वाटरी स्टूल जैसा उनको फील होता है। फिर आ, कुछ लोगों को समझे कि ये मेडिकेशन सूट नहीं करते या फिर उनको एलर्जी है, तो स्किन के ऊपर रैशेस डेवलप होना शुरू हो जाता है, कि जिसको हम एलर्जिक रिएक्शंस के अंदर भी इंक्लूड करते हैं, कि जिसी के कारण ये जो मेडिकेशन है उसका हम शेड्यूल देखें तो शेड्यूल एच वन के अंदर है। यहाँ पे जो आप प्रॉपर देख रहे हैं कि शेड्यूल एच वन जो है वो प्रिस्क्रिप्शन ड्रग के अंदर इसको इंक्लूड किया गया है, बिकॉज जब भी आप उसको रिटेल में बेचते हैं या फिर जब भी कोई उसको यूज़ करता है तो प्रॉपर जो रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर होते हैं उनके प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको यूज़ करना होता है या फिर उसको रिटेल में बेचना होता है। बिकॉज ये मेडिकेशन समझे कि कोई सेल्फ मेडिकेट कर लेता है तो उसके कारण काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, तो उसकी जो वार्निंग्स है वो समझना ज़रूरी है। तो वार्निंग्स आप अच्छे से आप यहाँ पे समझो। तो पहली वार्निंग ये रहती है कि अगर आपको एलर्जी है पेनिसिलिन की तो ये मेडिकेशन नहीं लेनी चाहिए, बिकॉज ये भी सिमिलर मेडिकेशन है पेनिसिलिन की तरह। तो अगर किसी को पेनिसिलिन की एलर्जी है तो वो सेफालोस्पोरिन क्लास के मेडिकेशन नहीं ले सकते, तो ये खास आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। फिर किसी को डायरिया हुआ है और डायरिया होने का जो रीज़न है वो है क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल बैक्टीरिया है, तो ये बैक्टीरिया के कारण समझिए कि आपको डायरिया हुआ है, तो ऐसे कंडीशन में ये मेडिकेशन आपको नहीं लेनी चाहिए, बिकॉज अगर आप ये दवाई लेते हैं तो आपकी डायरिया की कंडीशन और ज़्यादा ख़राब हो सकती है। फिर अगर किसी का लीवर डिसीज़ है, लीवर जैसे फैटी लीवर की कंडीशन है, लीवर सेरोसिस की कंडीशन है, तो वो लोग ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। फिर रीनल डिसीज़ के जो पेशेंट है कि जिनके किडनीज ख़राब है उनको भी ये मेडिकेशन यूज़ नहीं करनी है। फिर ऐसे एलर्जिक रिएक्शंस अचानक से हो जाते हैं, जैसे कि आपके हार्ट बीट जो है वो काफ़ी इंक्रीज़ होने लगते हैं ये मेडिकेशन को लेने के बाद, आपके आइज़ में सूजन आ जाती है, लिप्स वगैरह के आसपास सूजन आ जाती है, हाइव्स डेवलप होने लगते हैं आपकी स्किन के ऊपर। फिर ब्रीथिंग करने में डिफ़िकल्टी होती है, एज वेल एज पेशेंट जो है वो कंफ्यूज काफ़ी फील होता है, सिर दर्द काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है और पेशेंट बेहोश हो जाता है, या फिर काफ़ी ज़्यादा पेन या फिर वॉमिटिंग्स होने लगते हैं कि जिसको हम सीवियर एलर्जिक कंडीशंस कहते हैं। तो ऐसा समझे कि किसी को होता है या फिर उसको एलर्जी है ये मेडिकेशन की, तो यूज़ नहीं करनी चाहिए। अब बात करते हैं प्रेगनेंसी की। तो प्रेगनेंसी कैटेगरी ये मेडिकेशन की बी है, तो प्रेगनेंसी में इसको सेफ कंसिडर किया जाता है, बट एक बार प्रेगनेंसी में लेने से पहले आपके गायनोकोलॉजिस्ट को ज़रूर से कंसल्ट करना चाहिए और उनके एडवाइस के अकॉर्डिंग टू ही प्रेगनेंसी में आप उसको यूज़ कर सकते हैं। और समझ लेते हैं उसके ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस की कि टैक्सीम ओ सीवी जो है वो कौन सी दूसरी दवाइयों के साथ इंटरेक्शन कर सकता है। तो कभी भी उसको कॉम्बिनेशन में यूज़ ना करें बीसीजी वैक्सीन के साथ या फिर कॉलेरा वैक्सीन, टाइफॉइड वैक्सीन या फिर वारफेरिन जो ड्रग है हमारी, और कार्बामेजेपिन के साथ कभी भी उसका कॉम्बिनेशन ना बनाए। तो ऐसे समझो कि आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So good luck and all the best.